दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे आती है only top study YouTube channel पर, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इलाहाबाद शहर किस नदी के किनारे स्थित है? प्यारे दोस्तों, इलाहाबाद शहर किस नदी के किनारे स्थित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? सही आंसर रहेगा गंगा यमुना संगम, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? प्यारे दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1 जनवरी 2015 में, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किस देश में इंटरनेट चलाना गैरकानूनी माना जाता है? तो सही आंसर रहेगा बर्मा में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। भारत का ऐतिहासिक स्मारक चार मीनार कहाँ पर स्थित है? दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा हैदराबाद में, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, आमेर का किला कहाँ स्थित है? प्यारे दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन है, आमेर का किला कहाँ स्थित है? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजस्थान, यानी कि A is the right answer. अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी Master PDF को ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसमें सारे सब्जेक्ट रहेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और बारकोड हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे मिलेगा, Message करके आप ले सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, सोडियम धातु को किस में रखा जाता है? सोडियम धातु को मेरे प्यारे दोस्तों मिट्टी के तेल में रखा जाता है। राइट आंसर डी हो जाएगा। किसे मुलायम कोयला भी कहा जाता है? किसे मुलायम कोयला भी कहा जाता है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिटुमिनस कोयला, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर आठ है, मद्रास होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? मद्रास होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? आठवां क्वेश्चन। तो सही आंसर रहेगा एनी बेसेंट ने, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दूध को मथने पर क्रीम अलग हो जाती है, इसका कारण है। सही आंसर रहेगा अपकेंद्र बल, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एक अगस्त 1920 में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन है, नमक में कौन सा विटामिन पाया जाता है? नमक में कौन सा विटामिन पाया जाता है? सही आंसर रहेगा विटामिन सी, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। घर में कौन सा पौधा लगाने से मच्छर कम आते हैं? सही आंसर रहेगा तुलसी का पौधा, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। सरपंच बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी ज़रूर किया करें अपने दोस्तों के साथ में। रात में नौ बजे only top study YouTube channel को एक बार खोल ज़रूर लिया करें, क्योंकि दस मिनट की वीडियो होती है। इसको आप अगर रेगुलर देखते रहेंगे तो 25 से 30 क्वेश्चन डेली बेसिस पर आपके रिवाइज भी होते रहेंगे और नए नए सीखने को भी मिलते रहेंगे। सही आंसर रहेगा 21 वर्ष, यानी कि बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? और जितनी भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उनको प्लेलिस्ट में भी ऐड करते हैं और प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से सारी वीडियोस देख सकते हैं। लॉर्ड कनिंग दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन क्वेश्चन का सही उत्तर। मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? दोस्तों पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लोकसभा के, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। मनुष्य में पसलियों की संख्या कितनी होती है?
सही आंसर रहेगा बाईस, सॉरी बारह जोड़े, यानी कि राइट आंसर रहेगा बी। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी झील केरल में स्थित है? कौन सी झील दोस्तों केरल में स्थित है? वेम्बनाड झील, यानी कि सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, बिहार बंगाल से अलग कब हुआ था? बिहार बंगाल से कब, सॉरी बंगाल से अलग कब हुआ था? राइट आंसर रहेगा 1912 में, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से विद्युत धारा की इकाई कौन सी है? निम्नलिखित में से विद्युत धारा की इकाई कौन सी है? राइट आंसर इज एम्पियर, यानी कि दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, आधुनिक युग की मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर रहेगा महादेवी वर्मा को, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित है? इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों रतनगिरी, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। बाईसवां क्वेश्चन है, नेत्रवती नदी किस शहर से होकर बहती है? बेंगलुरु से, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सही आंसर रहेगा पश्चिम बंगाल, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। जम्मू कश्मीर में उरी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर रहेगा झेलम नदी, यानी कि डी करेक्ट आंसर रहेगा। भारतीय जागृत का जनक किसे कहा जाता है? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजा राममोहन राय को, यानी कि डी करेक्ट आंसर रहेगा।
प्यारे दोस्तों, 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। आमेर का किला कहाँ स्थित है, यह आप लोगों के लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study ऐप नहीं Download किया है तो इसको Download कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए, ठीक है, और सबसे कम प्राइस में एक बार विजिट करके देख लेना। प्यारे दोस्तों, Master PDF नहीं ली है अभी तक तो इसको ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि वन सेवेंटी रुपीज़ के अंदर ऑल सब्जेक्ट की Master PDF आपको मिल जाती है, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए ही मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Master PDF का लिंक अवेलेबल है और हमारे व्हाट्सएप नंबर पे इसका बारकोड भी मिल जाएगा। आप जैसे मर्जी वैसे पेमेंट करके PDF प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।